हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में और आज हम बात करेंगे डोक एरक्रोपिंग के बारे में कि डोक के कान कटवाना सही है या गलत और आखिर डोक के कान क्यों कटवाये जाते हैं आज हम इनी सब बातों पे चर्चा करेंगे तो आएए ये आपके डोक के लिए बहुँ ज़्यादा ख़तरनाक साबित भी हो सकता है क्योंकि जब आप अपने डोक के एरक्रोप करवा रहे होते हैं तो आपके डोक को काफी ज़्यादा पेन होता है और काफी ज़्यादा बलड बह जाने की वज़े से आपके डोक की मोद भी हो सकत प्रिटें कि डोग के एर क्रोप करवा देने से डोग की फेस की लुक और ज़्याद अच्छी हो जाती है तो मैं उन लोगों से ये कहना चाहूँगा कि अगर आपका डोग अच्छी क्वालिटी का है तो आप अपने डोग के एर ना भी क्रोप करवाएं तब भी आपका डोग बहुत ही सुन्दर और बहुत अच्छा दिखेगा दोस्तो आपको तो पता ही होगा कि डोग कितने मासूम और अपने मालिक के कितने वफादार होते हैं कुछ लोग इसी चीज का फायता उठा कर पैसे के लिए अपने डोग की फाइट करवा देते हैं उनकी डोग के कान दूसरे डोग की पकड़ में ना आए इसलिए भी वो अपने डोग के कान कटवा देते हैं दोस्तो डोग फाइटिंग बहुत ही जादा गलत और गैर कानूनी भी है कई शेतरों पे तो गौर्पेट ने डोग फाइटिंग को बैन भी कर रखा है तो आपको अपने डोग के एर क्रॉप करवाने की कोई जुरत नहीं है आप अपने डोग को अच्छी फीड दें अच्छा खाने को दें और अच्छी देख रेक करें तो आपका डोग वैसे ही बहुत जादा सुन्दर और एट्रैक्टिव दिखेगा धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सस्क्राइब करना ना भूले हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो पर